एक समय था जब जन्ता को साफ पानी के लिए कोसो दूर पैदल चाना पड़ता था सूखे राज्य होने की वज़े से जन्ता को साफ पानी के लिए जद्दो जहद करनी पड़ती थी साफ पानी की समस्या को पियम मोधीची ने जल जीवन मिशन की शुरुवात कर दूर किया 2019 में आरंभु हुई इस योजना के शुरुवाती 4 साल में 60% ग्रामीड घरों में नल से सुच्छ जल पहुँच रहा है 15 अगस्त 2019 तड़ देश के मात्र 16% ग्रामीड घरों में नल से जल पहुँच रहा था जल जीवन मिशन की शुरुवात होने के बाद से 11 करोड 66 लाग ग्रामीड परिवारों के घर नल कनेक्शन लग चुके है इस मिशन को लेकर भाजबा सरकार कितनी गंभीर है इस बाद का अंदाजा इसी बाद से लगाया जा सकता है कि महस चार साल में ही पाँच राज्यों तथा तीन केंदर शाशित परदेशों ने शत प्रतिशत कवरेज हासिल कर ली है जल जीवन मिशन की सफलता की बज़र उसके चार मजबुत स्तंभ है पहला जन भागिदारी दूसरा साजेदारी दीसरा राजनीती की च्छाशक्ती और चौथा सौसा धनों का पूरा इस्तेवाल पियम मोदी के नेतरुत वाली भाश्वा सरकार दोहजार तेईस में हर दिन औसतन 87,000 नल से जल के कनेक्शन लगा रही है भारस सरकार के जल जीवन मिशन की तारीफ करते हुए नौवेल विजेता प्रोफेसर माइकल क्रेमर ने कहा कि यह मिशन हर साल 5 साल से कम उम्र के 1,36,000 बच्चों की जान बचाएगा पियमोदी के नेतरुत वाली भाच्वा सरकार ना सिर्फ बच्चों की जान बचा रही है बल्कि जनता की बुनियादी मांगों को भी पूरा कर रही है वो मांगे जो आज से 40 साल पहले पूरी हो जानी चाहिए थी